Welcome to Shukla ID point दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla ID point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, जो कि प्रश्न हमेशा से एग्जाम में पूछा ही जाता है। और साथ ही ये भी बता दूं कि बीए क्रेकर यूट्यूब चैनल पे इसका जो है इससे रिलेटेड जो पहला यहाँ पे लिखा होगा क्वेश्चन टू, तो क्वेश्चन वन और BA2ndyear का जो न्यू सिलेबस है 2021 के अकॉर्डिंग वो अपलोड हो चुका है बीए क्रेकर यूट्यूब चैनल पे। तो BA cracker YouTube channel search करेंगे, वहाँ पे जाकर के उस वीडियोस को देख लीजिएगा, ठीक है। तो प्रसाद जी से शुरू कर रहे हैं क्योंकि मैथिली शरण गुप्त जी के बारे में हमने दो तीन वीडियो में बता रखा है। मैथिली शरण गुप्त से और भी प्रश्न बनते हैं, उन प्रश्नों को पर भी हम चर्चा करेंगे। ऐसे ऐसे सभी कवियों को उठाएंगे जो जो आप में शामिल है प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत, इन सभी को समाप्त करेंगे। कितने प्रश्न बनते हैं इन सभी से, उन सभी को मैं एक एक वीडियो के माध्यम से बताता चलूँगा। उसके बाद में सेकंड पेपर पे आएंगे, सेकंड पेपर में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। जैसे कि मित्रों आप देख सकते हो, जैसे कि आप हिंदी साहित्य का जब प्रथम प्रश्न पत्र देखेंगे दो हज़ार जो मतलब बीस का पेपर है हिंदी लिटरेचर का, उसमें जो है आधुनिक हिंदी काव्य से प्रश्न पूछा गया था, छायावाद की चार प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, या फिर अपने पाठ्यक्रम में संकलित संकलित सम्मिलित मैथिली शरण गुप्त की चार कविताओं का नाम उल्लेख कीजिए। इस प्रकार से पूछता है, बहुत सहज पूछता है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे आप बात करेंगे अगर बड़े में पूछा जाएगा तो मान लिया जैसे कि पूछ लिया आपसे कि लघु उत्तरीय प्रश्न में, तो जैसे केदारनाथ अग्रवाल की कृतियों पर प्रकाश डालिए, त्रिलोचन शास्त्री की काव्यगत विशेषताएं, तो जो आप में द्रुत पाठ्यक्रम में रूप में शामिल है उनसे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछ लिया जाता है, थोड़ा बहुत व्याख्या खंड वगैरह नहीं पूछा जाता है। ओके, व्याख्या खंड केवल मूल पाठ से पूछे जाते हैं। और दीर्घ उत्तरीय में पूछ लिया गया था कि कामायनी के महाकाव्य महाकाव्यत्व पर प्रकाश डालिए या पंत के काव्य विकास के संक्षिप्त निबंध लिखिए। ठीक, निराला की कविताओं में आत्म अभिव्यक्ति का स्वर विद्यमान है, स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार से प्रश्न आए दिनों पूछे पूछे जाते हैं एग्जाम में। इसी श्रृंखला में बात कर रहा हूं कि प्रश्नों के जो है मॉडल के तौर पर आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं कि इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इस श्रृंखला में देखेंगे ये प्रश्न बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि प्रसाद के नारी विषयक दृष्टिकोण पर प्रकाश डालिए। तो नारी विषयक दृष्टिकोण पर और किसके, प्रसाद, यानी प्रसाद कौन, छायावाद के प्रवर्तक कवि हैं। और छायावाद के प्रवर्तक कवि कौन है, प्रसाद जी हैं, यानी जयशंकर प्रसाद। और छायावाद के चार स्तंभों के रूप में आते हैं। बोला था कि छायावाद के चार स्तंभ है, कौन है, प्रसाद, पंत, निराला और वर्मा। प्रसाद कौन, जयशंकर प्रसाद। पंत कौन, सुमित्रानंदन पंत, प्रकृति के सुकुमार कवि। निराला कौन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। उसके बाद में प्रसाद पंत निराला हो गए। उसके बाद में वर्मा मतलब महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा जो है भी जो है छायावाद के स्तंभ मानी जाती हैं। तो इस तरीके से आपने प्रसाद छायावाद के, के बारे में समझा। छायावाद ही जो है आप में लगभग पढ़ेंगे, उसके बाद में छायावाद से लेकर के आप प्रगतिवादी तक चलेंगे। ओके, 1943 में प्रथम तार सप्तक आता है, अज्ञेय जी प्रकाशित करवाते हैं। उसके बाद में 43 में आता है। तो इन सभी पर हम चर्चा करते चलेंगे, ठीक है।
तैतालीस में, फिर उसके बाद में इस तरीके से आता रहता तार सप्तक, और जब तक तार सप्तक चलता है उसके अंदर उसी में जो है स्वतंत्रोत्तर कविता आ जाती है, नई कविता आ जाती है, ठीक। तो वो सारी चीज़ें हैं। तो लगभग आधुनिक अवधि काव्य के अंतर्गत यही मोटी मोटा आपको जो है छायावाद से, लगभग छायावाद से आप उठाएंगे। छायावाद कब से स्टार्ट होता है? 1921 से, लगभग 1921 से 1960 ईस्वी के आसपास की जो रचनाएं हैं वही इस प्रथम इस प्रश्न पत्र के अंतर्गत आपको पढ़नी होती हैं, ठीक। तो बी द्वितीय वर्ष के लिए लेक्चर बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा, हिंदी साहित्य पेपर वन, ठीक है। ये बात करते हैं कि प्रसाद जी की नारी विषयक दृष्टिकोण कैसा रहा है और इस पर किस प्रकार से हमको प्रकाश डालना है। ऐसा नहीं कि आपको जो है एक नारी बना के प्रसाद जी को दर्शा देना है, उसके बाद में फिर कर देना है कि हाँ ये देखिए ये एक टार्च बना दिया, उससे रोशनी मार दिया कि हाँ प्रकाश पड़ गया इस पर। एक बच्चे की कॉपी आई थी, आपने नेट वगैरह पे देखा होगा, यूट्यूब पे पढ़ा था शायद, जो है कि उसने जो है पूछा गया था कि इस पर प्रकाश डालिए, फला चीज़ों पर प्रकाश डालिए, कोई था टॉपिक, तो उसने टार्च बना दिया था और उसके बाद में उसी से विकिरण के रूप में इसे टार्च बनाइए इसे, ठीक है, इसे टार्च बनाई यहाँ पे ऐसे ऐसे करके, उसके बाद में यहाँ से रोशनी जो है आप पति ऐसे ऐसे कर दिया ऐसे ऐसे, और उन सभी पर जो है उनको चित्र बना दिया, उस पर प्रकाश पड़ गया। हाँ भाई प्रकाश तो डाल दिया ना उसने, लेकिन ऐसा माने नहीं होता। मतलब ये सब तो एक हंसी मजाक की बातें थी मित्रों। आइए बात करते हैं कि प्रसाद जी के नारी विषयक दृष्टिकोण पर प्रकाश कैसे डाला जाए। उत्तर में देख सकते हो आप, छायावाद के लगभग सभी कवियों की मैं बात करूं मित्रों, तो सभी कवियों ने नारी के प्रति उदात्त भावना का परिचय दिया है। नारी के प्रति श्रद्धा है, नारी को महान बताया गया है, नारी के प्रेम प्रति प्रेम है, त्याग है, उनके प्रति प्रेरणा है, अनुराग है, साकार प्रतिमा भी के रूप में देखते हैं लोग, देवी मानते हैं इस युग में। मतलब इनको प्रकृति से बहुत अच्छे तरीके से रिलेशन बता करके उनका सुंदरता का वर्णन किया जाता है। इस युग में नारी को भोग की वस्तु ना मान करके, नारी को भोग की वस्तु नहीं माना गया है, नारी को क्या माना गया है? प्रेम, ममता, श्रद्धा, त्याग, प्रेरणा, अनुराग की साकार प्रतिमा के रूप में देखा गया है। देखिए, नारी के प्रति उदात्त भावना का परिचय दिया गया है। इन रचनाकारों ने नारी जाति के प्रति क्या की है, नारी नारी जाति के प्रति क्या है, गहन संवेदना की अभिव्यक्ति की की है। नारी के प्रति बहुत चीजें लिखी हैं और गहन संवेदना मतलब जो है पहले नारी को भोग की वस्तु समझाता था, तो उसके प्रति सहानुभूति की जो है जो अंतरात्मा की भाव, अंतरात्मा का भाव था सहानुभूति का, उसको इनकी लेखनी के माध्यम से बाहर लाया गया छायावाद में। छायावाद में जो है इनके प्रति क्या किया गया, गहन संवेदना की अभिव्यक्ति की गई। जयशंकर प्रसाद ने नारी के सच्चे अस्तित्व को पहचानने एवं परखने का जो है क्या किया, कैसा प्रयास, तो सार्थक प्रयास किया है मित्रों। समाज में ऐसे आप लिख सकते हैं कि समाज में नारी की उपेक्षा के प्रति विद्रोह एवं क्षोभ तथा उसके महत्व के प्रति उत्साह दिखाने में प्रसाद जी किसी भी छायावादी रचनाकार से पीछे नहीं हटते हैं, मतलब पीछे नहीं हैं।
वो पूर्ण रूप से खरे उतरते हैं इस मामले में। इन्होंने नारी को मात्र भोग की वस्तु नहीं ना मान करके प्रेम, ममता, श्रद्धा, त्याग, प्रेरणा, अनुराग की साकार प्रतिमा के रूप में देखा है। जैसा कि इन्हीं के जो है श्रद्धा मनु का एक हम देख लें उदाहरण, तो आपके सामने उदाहरण प्रस्तुत है। हिंदी साहित्य में अगर आप उत्तर लेखन कर रहे हैं मित्रों, तो हिंदी साहित्य में आपको उदाहरण देना अति आवश्यक है। जैसे कि दाल और चावल खा रहे हैं, उसके साथ अचार की आवश्यकता होती है, ठीक है, चटनी की आवश्यकता, समोसे के साथ चटनी होता है, गुजिया के साथ चाशनी लगी होती है। ठीक उसी प्रकार से जो जब किसी हिंदी साहित्य का उत्तर लिख रहे हो आप, तो उसमें चटनी लगाने के लिए, उसमें मस्का लगाने के लिए, मक्खन लगाने के लिए एक आध उदाहरण दे देना अपने उत्तर में सबसे बड़ी बुद्धिमानी एवं सबसे महत्वपूर्ण बात है और सबसे सटीकता से उत्तर आपका लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इन्हीं के हम श्रद्धा मनु का उदाहरण उठाते हैं और इसमें पुटअप करते हैं। देखिए इन्होंने लिखा कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, और पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर संभव। मतलब इसकी बहुत सुंदर कल्पना करी है किसने, जयशंकर प्रसाद ने। ये कहीं कहीं पे लिखा मिलता है कि कभी एक प्रश्न आता है फर्स्ट ईयर में कि पहले आता था 2018 से पहले कि कबीरदास जातीय कवि है, व्याख्या कीजिए या विवेचना कीजिए या फिर आलो मतलब व्याख्या करिए इसकी। इस प्रकार से कबीरदास के ऊपर एक और आरोप लगता है कि कबीरदास जातीय कवि हैं, इसकी व्याख्या कीजिए, ठीक है। और नारी के प्रति भी ऐसे पूछा था कि नारी के प्रति कबीरदास रुष्ट थे, उसकी व्याख्या करें। नारी के प्रति इन्होंने बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं, जैसे नारी के प्रति कि नारी विबस नर सकल गोसाई, नाचहि नट मरकट की नहीं। जैसे तुलसीदास जी ने लिखा कि जैसे नारी के विबस में हो करके, आप वहीं पे तुलसीदास जी का भी उदाहरण देकर के समझा सकते हो कि पहले देखा जाए तो ना भक्ति काल में नारी को उतना महत्व ना दे करके वहाँ पे भक्ति को ज़्यादा महत्व दी जाती थी, ठीक है। भक्ति पूर्ण चरम सीमा पर थी, लेकिन भक्ति भक्ति काल उसका नाम ही था, स्वर्णयुग के नाम से आना है। तो कबीरदास जो तुलसीदास जी थे उनकी नार विवश नर सकल गोसाई, नाच नट मरकट की नाई। नारी के विवश होकर लिखा उन्होंने कि पुरुष जो है कलयुग में नारी के विवश हो जाएंगे सभी। कलयुग में नहीं, हर एक युग की मैं बात करूं, नारी की विवश सभी पुरुष हो जाते हैं। कैसे विवश हो जाते हैं, कैसे? जैसे एक बंदरिया होती है, वो अपने मदारी जो होता है, तो मदारी को बताया गया, मदारी बंदर को नचाता नहीं बंदरिया को, जैसे जिस ताल पे वो बांसुरी या डमरू बजाता है उसी ताल पे बंदरिया नाचती है। तो वैसे बताया किसने, तुलसीदास ने लिखा कि नारी विवश नर सकल गोसाई, सकल मतलब होता है सब, गोसाई मतलब सभी पुरुष लोग, सभी पुरुष लोग नारी के विवश होकर के किस प्रकार से कार्य करेंगे, नाचे ही नट मरकट की नहीं, जैसे बंदरिया को नचाता है मदारी, ठीक उसी प्रकार से औरतें जो होगी यानी स्त्रियाँ जो होंगी वो अपने पति को नचाएँगी। जैसे इसी प्रकार से और भी उदाहरण आप देख सकते हो कि उर्वशी जो है लिखा गया कि उर्वशी अपने समय का तूरी हूँ मैं, ठीक, उर्वशी अपने समय का मर्त्य मानव का सूर्य हूँ मैं, उर्वशी अपने समय का तूर्य हूँ मैं। इस तरीके से था कि सिंह से बाहें मिलाकर जो खेल सकता है, जो है एक स्त्री के आगे निरुपाय हो जाता, जीत लेती रूप सी नारी उसे एक मुस्कान से। इस प्रकार से सिंह से बाहें मिलाकर खेल सकता है, युद्ध युद्ध इंद्र का आयुध परस जो झेल सकता है, मतलब इंद्र के ब्रज का प्रघात जो है वो सह सकता है, सिंह से बाहें मिलाकर के लड़ सकता है, लेकिन एक रूप सी नारी उर्वशी पुरुरवा रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा, उसका ये है, तो उसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं, ठीक। तो नारी के प्रति जो है श्रद्धा इस समय से जो है निकलती चली आई है। और प्रेम की बात करूं तो प्रेम जैसे कि भारतेंदु जी ने लिखा कि मार्ग प्रेम को को समुझे हरिचंद जथारत होत जथा है, लाभ कछु न पुकारन में बदनाम ही होन की सारी कथा है। तो वही सारी चीज़ें, लेकिन यहाँ प्रेम ना बता करके नारी को एक जो है किसके रूप में ममता, श्रद्धा, त्याग, प्रेरणा, अनुराग की साकार प्रतिमा के रूप में जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। आगे बढ़ते हैं मित्रों, आगे देखते हैं कि प्रसाद जी ने अपनी रचनाओं में जहाँ कहीं नारी सौंदर्य का रूपांकन किया है वहाँ वासना के स्थान पर सात्विकता के दर्शन होते हैं। पहले में वासना की थी, मतलब भोग की वस्तु नारी को समझाता था, भोग विलास की वस्तु, लेकिन जयशंकर प्रसाद जी ने सात्विकता के दर्शन करवाते हैं अपने नारित्व के प्रभाव में, यानी नारित्व पर जिन्होंने लिखा तो इनकी रचनाओं रचनाएं पढ़ेंगे तो उसमें सात्विकता का अनुभव आपको मिलेगा। कामायनी में नायिका श्रद्धा और सहनायिका इड़ा का सौंदर्यांकन इस बात का स्पष्ट प्रमाण है कि वो सात्विकता के, के दर्शन पर आधारित है। नारी के प्रति प्रसाद के हृदय में अपार श्रद्धा है। उनकी मतलब उसकी महिमा को रेखांकित करते हुए उन्होंने अपनी कई रचनाओं का नाम नायिका आधारित ही रखा है। उसकी आदर्श नारी भावना से संबंधित निम्न पंक्तियां द्रष्टव्य हैं, जैसे तुम आदर्श वर्षा सुहाग की और स्नेह की मधु रजनी, चिर आतृप्त जीवन यदि था तो तुम उसमें संतोष बनी। नारी के प्रति श्रद्धा इसमें व्यक्त की गई है। अतः मित्रों हम ये कह सकते हैं या कहा जा सकता है कि प्रसाद का नारी विषयक दृष्टिकोण अत्यंत उदात्त एवं मानवीय भावनाओं पर आधारित है। इसलिए ये पुष्टि हो जाती है कि प्रसाद जी है जो है वो नारी विषयक दृष्टिकोण पर खरे उतरते हैं। नारी विषयक दृष्टिकोण इनका मजबूत है। अतः नारी के प्रति इन्होंने क्या किया है, नारी को भोग की वस्तु ना मान करके उसको प्रेम माना, प्रेम के प्रेम के रूप में देखा, ममता के रूप में देखा। प्रेम मतलब होता है जो अपनी जो प्रेम करने वाले होते हैं, सांग मतलब पति पत्नी के रूप में प्रेम।
ममता मतलब माता के द्वारा जो पुत्र को प्राप्त होती है ममता, श्रद्धा क्या होती है, एक दूसरे के प्रति श्रद्धा होती है, त्याग, एक दूसरे पर समर्पण की भावना, त्याग की भावना, प्रेरणा उनसे ली जा सकती है, अनुराग की साकार प्रतिमा के रूप में देखा गया है जयशंकर प्रसाद की रचनाओं में, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये पूर्ण रूप से खरे उतरते हैं नारी विषयक दृष्टिकोण से। मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।